इस question में हमसे क्या क्या हा गया है the displacement time graph of a moving particle as shown below the instantaneous velocity of the particle is negative at the point तो इसके अंदर से आपको बताना है कि किस point पे particle की velocity negative है सही है तो मैं आपको पहले slope के बारे में बता देता हूँ ये वाला जो graph है इसका slope 0 है सही है इसका slope 0 है ये वाला जो graph है जो उपर बढ़ रहा है इसका slope positive है और ये वाला जो graph है इसका slope negative है अब आप खुद decide करिए इसमें कहां पे slope positive है कहां पे negative है है हमें कुन सा वाला धूंडा है negative वाला धूंडा है देखिए यहां पे अगर देखेंगे तो slope positive है अगर यहां देखेंगे तो tangent दालेंगे तो इसका slope zero है अगर आप यहां देखेंगे तो इसका slope कैसा है negative तो इसका सही answer किया है यहां कि option a आपको समझ मैं होगा चलिए आगे बढ़ते